अस्सलाम वालेकुम नमस्ते दोस्तों, चलिए आज हम बनाएँगे bread sandwich. मैं किस तरह बनाती हूँ, मेरे बच्चों को बहुत पसंद आता है तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ प्याज है, दो बारीक कटा हुआ टमाटर है, एक बारीक कटा हरा मिर्च है, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया है। पाँच यहाँ पर मैं ब्रेड ले ली हूँ और जो ये साइड का है इसे हम कट नहीं करेंगे। बाउल में बारीक कटा हुआ हम टमाटर डाल देते हैं, बारीक कटा हुआ हरे मिर्च डाल देते हैं, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देते हैं, बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं। दोस्तों चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच इसमें हम डाल देते हैं तेल। तेल दोस्तों यहाँ पर मैं नॉर्मल तेल डाल रही हूँ, आप चाहे तो सरसों का तेल यूज़ कर सकते हैं, सरसों के तेल में भी बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो लीजिए दोस्तों ये सलाद बनकर हो गया है तैयार। मैं इसी तरह बनाती हूँ, मेरे बच्चे बहुत खाना पसंद करते हैं इसे। दोस्तों मेरे बच्चे स्कूल में भी ले जाते हैं और घर में भी जब खाने को दिल करता है तो मैं इसी तरह बनाती हूँ। तो देखिए सलाद बनकर हो गया है तैयार। ब्रेड यहाँ पे दोस्तों पाँच ही ब्रेड है तो मैं एक ब्रेड में इस तरह कट लगा लेती हूँ। ये देखिए इस तरह सैंडविच का हम डिज़ाइन दे देते हैं। ये देखिए तो ये दो टुकड़ा हो गया, इसको मैं कट कर ली हूँ। अब ब्रेड के ऊपर ये जो मैं सलाद बनाई थी ना, टमाटर, प्याज, हरा पत्ता, धनिया का, हरे मिर्च का, तो इन सभी को हम अच्छे से फैला देते हैं ब्रेड पे। और दोस्तों अगर इस तरह आप भी बनाते हैं ना तो ये हर एक सैंडविच खाना भूल जाएँगे, इतना ये टेस्टी बनता है। ये देखिए ब्रेड पे मैं अच्छे से सलाद को फैला दी हूँ। इस तरह हम दूसरा ब्रेड रखकर इस तरह हल्के हाथ से दबा देते हैं ताकि ये निकले ना, तो हल्के हाथ से इस तरह दबा देना है। ये देखिए तो यहाँ पे देखिए सैंडविच हो गया है तैयार। तो इसे हम हल्का सा फ्राई करेंगे। हल्का सा फ्राई करने के लिए तावा हो गया है गरम। एक चम्मच इसमें हम तेल डाल देते हैं। तेल के जगह पे दोस्तों आप घी, बटर कोई भी यूज कर सकते हैं। इसमें मैं यहाँ पे तेल पे बना रही हूँ। तावा पे अच्छे से फैला देते हैं, ब्रेड को रख देते हैं, यानी कि सैंडविच को हम रख देते हैं। तो ये देखिए सैंडविच को मैं रख दी हूँ। एक तरफ इसे हल्का पकाएंगे, फिर उसके बाद में पलटेंगे। ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ हल्का हल्का इसका कलर देना है। तो ये देखिए इसको मैं पलट देती हूँ। ये देखिए इसका इस तरह कलर आ गया है। तो देखिए दोस्तों सैंडविच रेडी हो गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं। अच्छे से दोनों तरफ पक गया है।
यहाँ पे दोस्तों मैं सभी सैंडविच को निकाल ली हूँ। साथ में ये जो मैं सलाद बनाई थी ना, ये भी हम सलाद थोड़ा सा रख लेते हैं और टमाटो केचप भी रख लेते हैं। आप अपने चटनी के मनपसंद चटनी के हिसाब से दोस्तों खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। बच्चों को दोस्तों ख़ास करके टमाटो केचप के साथ में अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं टमाटो केचप ले ली हूँ। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है खाने में, ये बहुत टेस्टी है दोस्तों। तो इस तरह आप भी बनाकर खाएँ। चैनल पे नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। बच्चों को इसे lunch dinner में दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।